और yogi अभी बने हुए हैं, बने रहेंगे। और उन्होंने कुछ सूत्रों ने बताया है कि मोदी और shah के सामने बोल दिया है कि मुझे शिवराज सिंह चौहान समझने की गलती मत कर देना भाई, वरना बहुत लेने का देना पड़ जाएगा भारतीय जनता पार्टी को। हो सकता है कि वो कहानी फिर से रिपीट हो जाए जो कल्याण। दोस्तों नमस्कार, मैं मनोज कुमार शर्मा एक बार फिर आपके बीच में। यूं तो सोशल मीडिया पर काफी कहानियां तैर रही हैं, लेकिन एक कहानी जो मेन है वो तैर ये रही है कि yogi को तलब किया गया और बहुत सारे मुख्यमंत्रियों को तलब किया गया भारतीय जनता पार्टी के द्वारा अपने हेड ऑफिस में। ये दैनिक भास्कर की खबर है, ये मेरी खबर नहीं है। अचानक से ऐसी क्या बेचैनी हुई कि बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों की बैठक अचानक से बुलानी पड़ी प्रधानमंत्री मोदी को। shah, नड्डा भी मौजूद थे। पार्टी में गुटबाजी और आगामी चुनावों को लेकर के चर्चा हुई। मोदी जी का स्वागत जैसे आप जानते हैं कि वैसा होता है वैसे ही हुआ। बैठक में जो चर्चाएं हुई पार्टी के अंदर वो अंदरूनी गुटबाजी, इस साल 4 राज्यों में चुनाव होने, महाराष्ट्र, हरियाणा, झारखंड और जम्मू कश्मीर में होने वाले विधानसभा चुनाव के बारे में चर्चाएं हुई और चर्चा के मुताबिक ये खबरें जो मीडिया में थोपनी थी वो थोप दी गई। ये भी कहा गया कि मुख्यमंत्रियों के अपने काम का भी हिसाब किताब दिया जाएगा। उन्हें पार्टी की ओर से एक फॉर्मेट दिया गया है जिसमें अपने कार्यकाल की उपलब्धियां बताने को कहा गया है, साथ ही उन योजनाओं को भी बताने को कहा गया है जिसे वो लागू नहीं कर पाए। मेरी बात समझ में ये नहीं आती कि जब प्रधानमंत्री मोदी जी की इतनी चलती है तो मुख्यमंत्रियों से क्यों फॉर्मेट दिया जा रहा है, क्यों ये सारा किया जा रहा है? क्या इसका मतलब यह है कि जो मुख्यमंत्री हैं वो अयोग्य हैं, जो प्रधानमंत्री मोदी के बनाए हुए अयोग्य मुख्यमंत्री हैं जो सही टाइम पर सही योजनाएं लागू नहीं कर पाए, जिसकी वजह से भारतीय जनता पार्टी को बहुत नीचा देखने को मिल रहा है। वैसे तो एक छाती का, मोदी जी की छाती का खून पीने के लिए बैठा हुआ है राहुल गांधी और अखिलेश यादव, इन दोनों ने मतलब हद कर दी है यार, मतलब इतना गिरा दिया है मैं बता नहीं सकता आपको। लेकिन यहाँ जो नेता पहुंचे, अमित shah पहुंचे, जेपी नड्डा पहुंचे, योगी आदित्यनाथ पहुंचे, भजनलाल शर्मा पहुंचे, पुष्कर सिंह धामी पहुंचे, हेमंत विश्व शर्मा पहुंचे, धामी पहुंचे, मोहन चरण मांझी बोले, विष्णुदेव साय पहुंचे, भूपेंद्र पटेल पहुंचे, देवेंद्र फडणवीस पहुंचे। अब देवेंद्र फडणवीस का तो यहाँ इसलिए नाम लेना जरूरी है क्योंकि महाराष्ट्र में जो है कुछ ना कुछ ऐसा चल रहा है कि जो मतलब कुछ संदेश दे रहा है देश को कि वहां कुछ भी हो सकता है। क्योंकि जिस तरह के आरोप अमित shah ने महाराष्ट्र में जाकर के शरद पवार पर लगाए, उससे बहुत उल्टा असर भारतीय जनता पार्टी पर पड़ा है। भारतीय जनता पार्टी का मतलब वैसे ही नुकसान हो रहा है जैसे यूपी के अंदर हुआ और होने वाला है। जो अभी की घटनाएं चल रही हैं, कांवड़ वाली और ये घटनाएं चल रही हैं सब, तो उत्तर प्रदेश इन चीजों को सहता नहीं है। नफरत की राजनीति पसंद नहीं आती, भगवान की राजनीति पसंद आती है, लेकिन भगवान राम के मंदिर से ही, अयोध्या से इनको आउट कर दिया गया। तो अब yogi जो है अपने आप को मोदी से बढ़कर के हिंदुत्ववादी दिखाना चाहते हैं। तो वहां ये भी मैंने सुना है कि ये बोला गया है कांवड़ियों को कि बाहर से मतलब 12 अवतार की फोटो लगा के चले, जो मुसलमान जो है पिग को जो है, सुअर को जो है अश्लील मतलब धर्म के खिलाफ मानते हैं, खाते नहीं है क्योंकि वो गू वगैरह चढ़ता रहता है। लेकिन हमारे यहाँ हर धर्म को सम्मान दिया गया, यही खासियत है सनातन धर्म की। लेकिन यहाँ जिस तरह से बैठक बुलाई गई और बैठक में जो था सारे मुख्यमंत्री को तलब किया गया, वो वाकई में जो था एक तरह से ऐसा लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी जी को अपनी जमीन खिसकती हुई नजर आ रही है। और दूसरी तरफ एक खबर ये भी आती है कि नीति आयोग की बैठक छोड़ करके ममता निकल गई। ममता बनर्जी ने कहा, मैं बोल रही थी, मेरा माइक बंद कर दिया। सरकार बोली आरोप झूठे, बोलने का पूरा मौका मिला। खबर क्या है पूरी ये बता दें कि दिल्ली में शनिवार 27 जुलाई आज सुबह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में नीति आयोग की गवर्निंग काउंसिल की 9वीं मीटिंग हुई। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी इसमें शामिल हुई। ममता ने आरोप लगाया कि उन्हें बोलने नहीं दिया गया, माइक बंद कर दिया गया। उन्होंने कहा कि बैठक में विपक्ष की ओर से सिर्फ मैं शामिल हुई। भाजपा के मुख्यमंत्री को बोलने के लिए 10 से 20 मिनट का समय दिया गया, जबकि मुझे 5 मिनट का समय मिला। उधर सरकार ने ममता बनर्जी के इन आरोपों से किनारा कर लिया, ये कहकर के हमने तो पूरा समय दिया था। जिस तरह के डायलॉग आप लोकसभा में लोकसभा स्पीकर के सुनते रहते हैं और विधानसभा में अपने जाफर साहब के सुनते रहते हैं, मैंने कल ही वो वीडियो डाला था। अब बात आते हैं कि जो ये खबर है इसका विश्लेषण थोड़ा सा कर लेते हैं। एक तरफ जहां योगी जी को बुलाने की बात है, मुख्यमंत्री को सबको बुलाया गया है और राजस्थान में भी खींचतान चल रही है, उत्तर प्रदेश में भी खींचतान चल रही है और मध्य प्रदेश में तो खींचतान का जवाब ही नहीं है, अंदर ही अंदर बहुत ज्यादा कलेश चल रही है। तो अब प्रधानमंत्री मोदी को लग रहा है कि सिंहासन उनका डोल रहा है, उसी को साधने के लिए जैसे कि बीच में हवा उड़ाई गई थी कि अमित शाह नहीं चाहते कि योगी जी वहां मुख्यमंत्री रहे, लेकिन वहां योगी जी गुब्बारा भर के छाती में केशव प्रसाद मौर्य के भेजा जाता था और बाबा योगी आदित्यनाथ उसमें छेद कर दिया करते थे। और योगी अभी बने हुए हैं, बने रहेंगे। और उन्होंने कुछ सूत्रों ने बताया है कि मोदी और शाह के सामने बोल दिया है कि मुझे शिवराज सिंह चौहान समझने की गलती मत कर देना भाई, वरना बहुत लेने का देना पड़ जाएगा भारतीय जनता पार्टी को। हो सकता है कि वो कहानी फिर से रिपीट हो जाए जो कल्याण सिंह के जमाने में हुई थी। लेकिन बीजेपी ऐसी परवाह नहीं करती है और योगी आदित्यनाथ तो अपनी खुद की हिंदू वाणी रखते हैं, खुद का उनका अपना दल है, आरएसएस से भी बिलोंग नहीं करते। आरएसएस पर भी आज एक खबर है, वो भी हम डालेंगे, आपको बताएंगे। लेकिन यहां पर लग रहा है कुछ झोलमाल और कुछ गोलमाल होने वाला है। जिस तरह से अविश्वास तरीके से अचानक से सारे सीएम को तलब किया गया है, बताया जा रहा है कि चुनाव देखना है, लेकिन इसमें कुछ गोलमाल तो है और बजट ने भी असर डाला है। बजट की वजह से भी बीजेपी के खुद मुख्यमंत्रियों की शिकायतें हैं कि बजट थोड़ा सा भारी आ गया, ये थोड़ा पच नहीं रहा है सीतारमन वाला जो बजट है।
आने वाले टाइम में हो सकता है कि बजट में कुछ रियायतें आपको, जैसे कोरोना के टाइम पर बार बार बदली गई गाइडलाइन है, उसी तरह से इस बजट में भी आपको सुधार देखने को मिलेगा। और रही योगी आदित्यनाथ की बात, केशव प्रसाद मौर्य शायद उनको ना हटा पाए, लेकिन अभी खबरें ये चल रही हैं केशव प्रसाद मौर्य ने अपना दाव खेल दिया और योगी आदित्यनाथ का कभी भी इस्तीफा लिया जा सकता है। ये खबरें सोशल मीडिया पे चल रही हैं, हो सकता है अफवाह उड़ाई जा रही हो केशव प्रसाद मौर्य के ग्रुप की तरफ से। दोस्तों, ये खबरें हैं बीजेपी की और ये खबरें हैं ममता बनर्जी खबर भूल गया। ममता बनर्जी नीति आयोग की बैठक में पहुंची और उसके बाद 5 मिनट के बाद ही बाहर आ गई। नीति आयोग क्या होता है? नीति आयोग जो है सारे राज्यों के चीफ मिनिस्टर्स की बैठक बुलाता है, उनसे बात करता है और योजनाओं का जो बंटवारा होता है राज्यवार कर दिया जाता है। उनसे डिस्कशन करने के बाद कि आपको जीएसटी इतना मिलेगा, हम इतना जीएसटी लेंगे, आपको टैक्स इतना मिलेगा, हम इतना टैक्स लेंगे। ये आम सहमति के अनुसार मुख्यमंत्री के साथ बैठक होती है, जिसमें कहा जाता है कि हम इतना पैकेज आपको भेजेंगे। हाँ, सुनने में आया कि नीतीश कुमार भी नहीं आए नीति आयोग की बैठक में, तो ये बहुत बड़ा धमाका और बहुत बड़ी न्यूज मीडिया और सोशल मीडिया के लिए बन गई है कि नीतीश कुमार जो है नीति आयोग की बैठक में क्यों नहीं आए, जहां मुख्यमंत्री आने थे। और ममता बनर्जी कुछ देर रुकी और चल दी और उन्होंने आरोप लगाया कि मुझे बोलने नहीं दिया गया। इसके मायने कुछ समझिए, क्या जो चीजें नजर आ रही हैं आपको साफ साफ नजर आ रही हैं या मुझे नजर आ रही है? मुझे तो साफ साफ चीजें नजर इसलिए आ रही हैं कि जिस तरह से नीति आयोग के द्वारा प्रधानमंत्री मोदी सारे चीफ मिनिस्टर्स की बेइज्जती करा रहे हैं, उसी तरह से वो बेइज्जती करा रहे हैं अपने मुख्यमंत्रियों की। और मुख्यमंत्री को बुलाया देखने के लिए भैया होने वाला क्या है। लेकिन नेगेटिव न्यूज मोदी जी के लिए और परेशान कर देने वाले न्यूज, क्योंकि जहां नीतीश कुमार अगर नहीं पहुंचते हैं तो इसके सियासी मायने काफी निकाले जा सकते हैं, काफी से भी ज्यादा। जबकि राहुल गांधी इतने हमलावर हो गए हों, जो एक चप्पल सिल करके आए हों किसी मोची के यहां गए थे मुकदमे में सुल्तानपुर, वहां एक मोची की दुकान में चप्पल जूते सुधार दी, वो चप्पल भी नीलाम हो गई, जिस चप्पल को वो सुधार के आए। ये एक रुतबा राहुल गांधी का बढ़ता चला जा रहा है। उधर प्रधानमंत्री मोदी अपने कारपोरेट मित्रों को समझा नहीं पा रहे क्या करना है। मोदी बड़ी परेशानी में है। योगी विद्रोह कर सकते हैं, वसुंधरा राजे विद्रोह कर सकती है, बहुत सारी जगह प्रधानमंत्री मोदी और शाह की जोड़ी, जिसको भारतीय जनता पार्टी के अंदर से यह आरोप लगाया जा चुका है गुजराती जोड़ी, इसको हम टिकने नहीं देंगे। ये उत्तर भाषी और हिंदी भाषी मुख्यमंत्रियों के अंदर खाने की खबर है।
तो दोस्तों, क्या वाकई में यह खबर सच हो सकती है? और जिस तरह से राहुल गांधी आगे और आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और जिस तरह से मीडिया में कवरेज राहुल गांधी को मिलने लगी है, क्या वाकई में प्रधानमंत्री को इतनी चिंता हो गई, इतनी परेशानी हो गई? कह नहीं सकते, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि सोशल मीडिया पर बहुत सारी खबरें ऐसी आ रही हैं जो बता रही हैं कि कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ अब लहर चल निकली है। एक खबर ये भी आती है, डेटा आता है जिसमें कहा जाता है कि जो वोट पड़े थे फाइनल, उसमें बड़े गलत ढंग से पड़े थे, अगर उसके बारे में अगर सुप्रीम कोर्ट ने संज्ञान ले लिया तो मोदी जी की सरकार कभी भी अपदस्थ हो सकती है। खबर क्या है पूरी अगले वीडियो में बताएंगे दोस्तों। नमस्कार, जय हिंद।